Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Peehu and Rudra corner. आज की क्लास में हम देखेंगे क्लास वन के बच्चों के लिए मैथ्स वर्कशीट। इससे पहले मैंने इंग्लिश की वर्कशीट आपके साथ ऑलरेडी शेयर की हुई है, अगर अभी तक आपने नहीं देखी है तो ज़रूर जाकर देखिए। ये सारी वर्कशीट बच्चों के एग्जामिनेशंस के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। So our first question is here, choose the correct answer. तो यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, इनके लिए ऑप्शंस दिए गए हैं, बच्चे को करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर चूज करना है। जैसे कि फर्स्ट हम देखेंगे the circle has dash sides. A circle has three sides, zero sides और फोर साइड। तो सर्कल की कोई साइड होती है, ये रहा सर्कल, तो इसकी कोई साइड होती है? नो। क्या लिखेंगे हम? ज़ीरो। नेक्स्ट है the sign of addition is. Addition का साइन क्या होता है? ये होता है या फिर ये वाला या फिर ये। तो ये इसको हम मल्टीप्लिकेशन का साइन बोलते हैं। और ये रहा हमारा एडिशन का साइन, तो इसको हम टिक कर देंगे। और ये रहा साइन सब्ट्रैक्शन का। नेक्स्ट देखेंगे what comes before 78। 78 से पहले क्या आता है? 77, 76 और 75। So the correct answer is 77। Next question is 2 rupees plus 4 rupees equals to 5 rupees, 6 rupees और 4 rupees. 2 rupees plus 4 rupees, 2 rupees में हम 4 रुपीज़ ऐड करेंगे तो कितना आएगा हमारे पास? 6 रुपीज़। करेक्ट आंसर क्या है? 6 रुपीज़। तो इस तरह से भी आप बच्चों को ऑप्शंस देकर उनको चूज करने के लिए बोल सकते हैं।
Next question is
Tick the fruit that is in the middle. That is in the middle, जो बीच में है। मिडल मीन्स क्या होता है? बीच में। तो यहाँ पर कुछ फ्रूट्स दिए गए हैं और यहाँ पर ये पूछ रहे हैं उस फ्रूट को यहाँ पर टिक करना है जो मिडल में है, बीचों बीच में है। जैसे कि यहाँ 5 फ्रूट से रखे हैं, mango, banana, apple, grape and watermelon. तो यहाँ मिडल में क्या है हमारा? एप्पल, तो इसको हम टिक कर देंगे इस तरह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है सर्कल द लार्जेस्ट नंबर। तो यहाँ पर बच्चे को लार्जेस्ट नंबर सर्कल करना है 82 एंड 69। तो 82 एंड 69 में लार्जर नंबर क्या है हमारा? 82। इस तरह से इसको हमें सर्कल करना है।
ना
Next question is fill in the blanks. यहाँ पर बच्चों को लॉन्गर एंड शॉर्टर का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर करने की कोशिश की है, तो आप इस कॉन्सेप्ट को ज़रूर बच्चों को क्लियर कराएं। देखिए कुछ यहाँ पिक्चर्स है, पिक्चर्स के थ्रू हम बच्चों को अच्छे से क्लियर कर सकते हैं। जैसे कि फर्स्ट पिक्चर में हमें बैट दिख रहा है, नेक्स्ट पिक्चर हमें क्या है? पेंसिल दिख रही है। तो यहाँ पर कुछ सेंटेंस दिए गए हैं, इन सेंटेंस को बच्चों को रीड करना है और करेक्ट वर्ड फिल करना है। जैसे कि bat is dash than pencil, तो bat is longer than pencil और शॉर्टर देन पेंसिल। तो इमेज दी गई है, बच्चे इमेज को आइडेंटिफाई करेंगे। अगर लॉन्गर है तो लॉन्गर लिखना है और अगर शॉर्टर है तो शॉर्टर लिखना है। तो bat is longer than pencil, कैसी है? लॉन्गर है L O N G E R, longer than pencil. Next है pencil is dash than bat. तो यहाँ पर पेंसिल दी गई है तो पेंसिल बैट से क्या है? शॉर्टर है, छोटी है ना, S H O R T E R, shorter than bat. ऐसे ही ठीक नेक्स्ट करेंगे, snake is dash than lizard. तो स्नेक जो है लीजर्ड से क्या है? लॉन्गर है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे longer, L O N G E R, longer. Next है lizard is dash than snake. तो लीजर्ड स्नेक से क्या है? शॉर्टर, तो यहाँ पर हम लिखेंगे शॉर्टर इस तरह से। तो इस तरह की वर्कशीट्स आप बच्चों को घर पे ज़रूर प्रैक्टिस कराएं, इससे बच्चों को लॉन्गर एंड शॉर्टर का जो कॉन्सेप्ट है अच्छे से क्लियर हो जाता है। मैंने यहाँ पर लॉन्गर एंड शॉर्टर की स्पेलिंग लिख कर दी है, अगर बच्चों को लर्न है तो यहाँ पर आप इसको स्किप कर सकते हैं। Next question is fill in the blanks with correct word. तो यहाँ पर कुछ ब्लैंक्स दिए गए हैं, करेक्ट वर्ड की हेल्प से यहाँ पर फिल करना है इन ब्लैंक्स को। जैसे कि फर्स्ट है और dash has four equal sides. Four equal sides किस में होती हैं? हमारा जो स्क्वायर होता है उसकी फोर इक्वल साइड्स होती हैं। ये रहा हमारा स्क्वायर, तो इसकी फोर साइड्स कैसी हैं? इक्वल हैं, बराबर हैं। तो क्या लिखेंगे हम? Square, S Q U A R E, square. Next देखेंगे there are dash seconds in a minute. एक मिनट में कितने सेकेंड्स होते हैं? There are 60 seconds in a minute. Next one is a triangle has dash sides. ये जो हमारा ट्रायंगल होता है इसकी कितनी साइड्स होती हैं? 1 2 3। How many sides? 3 sides. तो यहाँ पर हम लिख देंगे 3। नेक्स्ट नेक्स्ट है fifth day of the week is Friday, F R I D A Y, Friday. Next है there are dash months in a year. How many months in a year? There are 12 months in a year. Next one is 60 minus 40 is. तो इस टाइप का जो सब्ट्रैक्शन होता है बच्चों को हम इस तरह से सिखाते हैं, जो भी वंस प्लेस वाली डिजिट होती है उसको हम 1 से माइनस करते हैं, जो टेंस प्लेस की डिजिट होती है उसको हम 10 से माइनस करते हैं। तो वंस प्लेस पे हमारा 0 है, यहाँ भी 0 है, तो दोनों का अगर 0 से 0 माइनस करेंगे तो क्या आएगा? 0। नेक्स्ट हम टेंस वाली जो डिजिट है उसको हम माइनस करेंगे, 6 माइनस 4, 6 माइनस 4 इक्वल्स टू 2, तो हमारा आंसर आया 20। नेक्स्ट देखेंगे 4 8 12, तो यहाँ पर कुछ पैटर्न दिया गया है, इसको कंप्लीट करना है। 4 8 12, तो यहाँ पर कितना स्किप हो रहा है? 4 का स्किप हो रहा है, तो 4, 4 के बाद 8 दिया है, 8 के बाद 12, तो 12 में हम 4 ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा? 16। देन 16 में हम 4 ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा 20। तो इस तरह से भी आप बच्चों को स्किप काउंटिंग की प्रैक्टिस करा सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा।
हमारा एडिशन, एडिशन का जो कॉन्सेप्ट है बच्चों को हम इजीली पिक्चर के थ्रू अच्छे से सिखा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पिक्चर वाला मेथड लिया है।
तो देखते हैं फर्स्ट क्या है। यहाँ पर कुछ काइट्स दे रखी हैं, जैसे कि फर्स्ट रो में जो काइट दी गई है कितनी है, वन टू थ्री, थ्री दे रखी है। नेक्स्ट रो में वन टू, टू काइट्स दे रखी है। तो थ्री में हमें टू ऐड करना है। थ्री में टू ऐड करेंगे तो कितना आएगा, one two three four five. How many kites? Five. Next देखेंगे यहाँ पर कुछ एप्पल्स दिए गए हैं, इनको भी हम काउंट कर लेंगे। वन टू थ्री, थ्री दे रखा है। नेक्स्ट रो में देखेंगे वन टू थ्री, यहाँ भी हमें थ्री दे रखा है। सारे एप्पल्स को हम काउंट करेंगे, उसके बाद यहाँ पर लिखेंगे one two three four five six. How many apples? There are six apples. तो इस तरह से आप बच्चों को एडिशन अच्छे से सिखा सकते हैं। Next question is complete the counting from fifty to seventy. Fifty से लेकर सेवेंटी तक बच्चों को यहाँ पर काउंटिंग कंप्लीट करनी है। जैसे यहाँ पर दिया है fifty one, next fifty two, fifty three, fifty four, fifty five, fifty six already given है, fifty seven, fifty eight, fifty nine and sixty. अब सिक्सटी के आफ्टर क्या आता है, sixty one, sixty two, sixty three, sixty four already हमें यहाँ पर गिवन है। सिक्सटी फोर के आफ्टर आता है sixty five, sixty six, sixty seven and sixty eight is already given, then sixty nine and the last seventy. तो इस तरह से आप बच्चों को जो काउंटिंग्स है वो कंप्लीट करने के लिए दे सकते हैं। Next question is write the number immediate before given numbers. तो यहाँ पर बच्चों को बिफोर नंबर्स लिखने हैं, जो भी नंबर दिए गए हैं उनका बिफोर नंबर यहाँ पर बच्चों को फिल करना है। जैसे कि दिया है dash twelve and thirteen, what comes before twelve, twelve से पहले क्या आता है इलेवन। नेक्स्ट है thirty six and thirty seven, what comes before thirty six, thirty five and what comes before fifty, forty nine. तो इस तरह की जो काउंटिंग है आप बच्चों को ज़रूर प्रैक्टिस कराएं, क्योंकि अक्सर बच्चे इस टाइप की जो काउंटिंग है वो भूल जाते हैं। तो इस तरह की प्रैक्टिस आप बच्चों को ज़रूर कराएं।
Next question
Question is here matching. तो यहाँ पर बच्चों को मैचिंग करनी है। तो यहाँ पर कुछ नंबर्स दिए गए हैं, कुछ फिगर्स दे रखे हैं और कुछ स्पेलिंग्स दे रखी हैं। तो इन सभी को बच्चों को अच्छे से आइडेंटिफाई करना है और करेक्ट स्पेलिंग या फिगर से मैच करना है। जैसे कि फर्स्ट है नाइन मल्टीप्लाई सेवन, तो नाइन को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री, इसको हम यहाँ मैच करेंगे। नेक्स्ट है फिफ्टी सिक्स, तो फिफ्टी सिक्स हमें यहाँ पर स्पेलिंग्स में दिया गया है, यहाँ पर हमें न्यूमरल्स में देखना है कहाँ लिखा है फिफ्टी सिक्स, ये रहा फिफ्टी सिक्स। नेक्स्ट है four plus four plus four, four को हमें थ्री टाइम ऐड करना है, तो हम इसको मल्टीप्लिकेशन में कैसे लिखेंगे, ये एक रिपीटेड एडिशन है।
तो फोर मल्टीप्लाई थ्री, इसको हम इस तरह से यहाँ पर लिखेंगे। नेक्स्ट है, हमें फिगर दे रखा है स्क्वायर का, तो स्क्वायर की स्पेलिंग कहाँ दे रखी है, ये रही स्क्वायर की स्पेलिंग, इसको हम इससे मैच करेंगे। तो इस तरह से भी आप बच्चों को मैचिंग मिक्स एंड मैच करके ज़रूर प्रैक्टिस कराएं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज सब्ट्रैक्शन। तो यहाँ पर कुछ सब्ट्रैक्शन इस तरह से मैंने लिया है, जैसे कि फर्स्ट है nine ones minus six ones. Nine ones को सिक्स वन से माइनस करेंगे तो कितना मिलेगा हमें, थ्री वंस। नेक्स्ट है three ones minus one one, three ones minus one one अगर हम करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, two ones. Next one is ten ones minus five ones, ten ones minus five ones, five ones. Next है seven ones minus three ones, we get four ones. तो इस तरह का भी आप सब्ट्रैक्शन बच्चों को जरूर वर्कशीट।
तो ये थी आज की प्रैक्टिस कराएँ।
आज की वर्कशीट आपको कैसी लगी, I hope informative and helpful लगी हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर ले ताकि आने वाली जो भी वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। और ये सीरीज़ की सेकंड वर्कशीट थी, इसके बाद मैं आपके साथ और भी वर्कशीट शेयर करूंगी, तो सीरीज़ में जुड़े रहने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.